Hello friends, I am professor Rakesh Aswani. Study tips channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज का जो ये Motivational Video बनाया जा रहा है उसका कारण यही है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स पढ़ाई नहीं करना चाहते। पढ़ाई करते समय उनके कई प्रकार के बहाने होते हैं। कई सारे पेरेंट्स शिकायत करते रहते हैं कि हमारा बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा है, लॉकडाउन है, पूरा दिन घर पर है लेकिन किताबों से दूर है। ऑनलाइन लेक्चर्स में भी सिर्फ उसने लेक्चर तो ज्वाइन किया है लेकिन मोबाइल साइड में रख के सो गया है। तो फ्रेंड्स, इसीलिए ये वीडियो बनाया जा रहा है क्योंकि कई सारे सवालों के जवाब इस वीडियो के जरिए आपको देने की कोशिश की जाएगी। तो ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनको पढ़ाई करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो सवाल ये आते हैं स्टडीज को लेकर, क्वेश्चंस आते हैं मन में स्टूडेंट्स के, यंगर जनरेशन है, गर्म खून है, तो सवाल आने स्वाभाविक है। पढ़ाई को लेकर क्या-क्या मन में सवाल आते हैं। पहला, यार हमें ये क्यों पढ़ना है, इतने साल से हम पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के कितना बोर हो गए, ये पढ़ाई किसने बनाई, स्टडीज को बनाया किसने भाई, पढ़ते समय नींद क्यों आती है, स्टडीज इतनी बोरिंग क्यों लगती है, पिक्चर देखने लगते हैं, वेब सीरीज देखने लगते हैं, गेम खेलने लगते हैं, उस समय तो हमें नींद नहीं आती, उस समय तो हमारी आंखें फट जाती है, आधी आधी रात तक हम जागते रहते हैं। फालतू के नॉवेल्स वगैरह पढ़ने हो, फालतू के चैट्स पढ़ने हो, सोशल नेटवर्किंग साइट्स का इस्तेमाल करना हो, उसके लिए तो हमारे पास टाइम ही टाइम है, इंटरेस्ट ही इंटरेस्ट है। यस, वो कभी हमें बोरिंग नहीं लगता। रोज एक ही गेम खेलते हैं फिर भी बोर नहीं होते। और आज जो मैं आपके साथ चीजें शेयर कर रहा हूं तो ये आपने समझना है क्यों ऐसा लगता है, इसका भी एक कारण है। पढ़ते समय टाइम जल्दी क्यों नहीं पास होता। यस यार, अरे यार अभी तक आधा घंटा ही हुआ है, और गेम खेलते समय टाइम का पता नहीं चलता, मूवीज देखते समय, वेब सीरीज देखते समय पता ही नहीं चलता कब तीन घंटे, चार घंटे, पांच घंटे हमने यूं जिंदगी के वेस्ट कर दिए। मस्त है ना भाई, हाँ एंजॉय करते रहने का, उसमें क्या है, आते हैं हम उसमें। क्यों हम पढ़ाई को टालते रहते हैं? कल से पढ़ूंगा, कल हो गई फिर कल से पढ़ूंगा, फिर कल हो गई फिर कल से पढ़ूंगा। इसके लिए शाहरुख खान ने कहा है कल हो ना हो, इसके लिए आज पढ़ लो। फ्रेंड्स, जिसने कहा कल बीत गए पल, जिसने कहा परसों बीत गए परसों, जिसने कहा आज उसी ने किया राज। समझे मेरे महाराज? यस, कोई भी काम करने के लिए जब आपको कहा जाता है, खास करके स्टडीज, तो आप कल पे टाल देते हो, बाद में करेंगे, लेकिन फालतू की सारी चीजें अभी करनी है, सोशल नेटवर्किंग साइट्स अभी यूज करनी है, गेम अभी खेलना है, उसके लिए इंसान बीमार भी नहीं पड़ता है। पढ़ाई करने के लिए ना इंसान को तरह तरह की बीमारियां याद आने लगती है, आज ऐसा है, आज वैसा है, आज ऐसा फील हो रहा है, आज वैसा फील हो रहा है। लेकिन बाकी के एक्टिविटीज करने के लिए बिल्कुल भी हमें बुरा फील नहीं होता है।
फ्रेंड्स, तो ये बातें हमें समझनी है। ये सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे वन बाय वन करके। इतना ही नहीं फ्रेंड्स, Study पढ़ाई करना हमारे लाइफ में क्यों ज़रूरी है, क्यों हमने पढ़ना है, क्यों हमारे पेरेंट्स बार-बार हमें पढ़ने के लिए कहते हैं। जिस बात को पेरेंट्स की बात कर रहा हूँ, वो कई बार स्टूडेंट्स को कहते हैं पढ़ने के लिए। स्टूडेंट्स तो आजकल के बहुत स्मार्ट हैं, स्मार्टफोन की एज में पैदा हुए, एक कान से सुनते हैं, दो कान से निकाल देते हैं। यस, इनको तो बक बक करने की आदत है, तो सुनते रहने का, दोनों कान से निकालते रहने का। अभी तो कान में चीज़ें जाती नहीं है, पूरा टाइम कॉर्ड लगा रहता है ना, एयरपॉड्स आ गए हैं, पूरा टाइम बंदा अपने में ही मस्त है। तो फ्रेंड्स, पढ़ाई क्यों करनी है? सबसे पहला रीज़न है, ये एक रास्ता है पैसा कमाने का। तो पहले से डिसाइड करो तुम्हें लाइफ में पैसा चाहिए कि नहीं चाहिए। अगर दस पंद्रह हज़ार रुपये महीने पे ज़िंदगी ख़त्म करनी है तो तुम एकदम सही रास्ते पर हो। पढ़ाई छोड़ के बाकी के जो सब काम कर रहे हो, बस एकदम सही रास्ते पर हो। दस पंद्रह हज़ार रुपये महीने में तुम्हारी ज़िंदगी ख़त्म है, इससे आगे तुम ज़िंदगी में कभी बढ़ नहीं पाओगे, क्यों-, क्योंकि तुम वही चीज़ें कर रहे हो। क्योंकि पैसा डेटॉल की तरह है, जिस तरह डेटॉल 99.99% जर्म्स को किल करता है ना, अरे देखा रहेगा आपने, नहीं देखा तो मैं जवाबदार नहीं हूं। वैसे ही पैसा 99.99% प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। फ्रेंड्स, आपको पता नहीं है तो दस रुपए के लिए भी इंसान का मर्डर हो जाता है। यस, पैसा बहुत ही डैश चीज़ है, अच्छी या बुरी। अगर बुरी है तो मुझे दे दो, मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दो, मैं कभी बुरा नहीं मानूंगा। फ्रेंड्स, पैसा अच्छा बुरा नहीं होता, उसके लिए इंसान की नीयत अच्छी या बुरी होती है। तो फ्रेंड्स, हमें पैसा कमाना है, क्यों कमाना है? इसी से हमारा पढ़ाई से हमारा पैसा तो आएगा ही आएगा। पॉइंट नंबर टू है कि लाइफ में हमारा पोजीशन स्टेटस हमें अचीव करना है। पढ़े लिखे इंसान का एक वैल्यू रहता है, लोगों को भी पता रहता है this person is highly educated, तो हमने वो डिग्रियां हासिल करनी है, लेकिन नॉलेज के साथ। इतना ही नहीं, ये एक रास्ता है अपनी ज़िंदगी को आसान करने के लिए। अगर आपके पास पैसा होगा, पढ़े लिखे होगे, तो आप कहीं भी सेट हो सकते हो, कहीं पे भी पूरे वर्ल्ड में जॉब कर सकते हो, कई सारी बातों को समझ सकते हो। इतना ही नहीं, पढ़ाई किए हुए रहोगे, अच्छा स्टेटस, अच्छे पोजीशन पे पहुंच जाते हो, अच्छा पैसा कमा रहा हो, तो पॉइंट नंबर फोर उसी से कनेक्टेड है, आप लाइफ को एंजॉय कर सकते हो। लाइफ एंजॉय करने के लिए भी ना हमें पैसा चाहिए, वरना हर चीज़ को आप देखते रहोगे और मन में सोचते रहोगे नहीं यार जेब में पैसा नहीं है, बाद में देख लेंगे। और आज की तारीख में ना बहुत तकलीफ होती है, कितनी सारी इच्छा इंसान की जो है उत्पन्न होते रहती है, वांट्स अभी बढ़ गई हैं। पुराने ज़माने में इंसान की सिंपल लिविंग थी, ज़्यादा खर्चे नहीं थे, लेकिन आज हर घर के खर्चे दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। बच्चा अमीर का हो या गरीब को हो, गरीब का हो, सबको सारी बातें चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसके लिए कमाना बहुत ज़रूरी है, इसके लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है, अपना फ्यूचर सिक्योर करना बहुत ज़रूरी है। चॉइस इज योर्स, या तो भाग लो या फिर भाग लो। भाग लो यानी पार्टिसिपेट करो, मेहनत लो, या फिर भाग लो यानी run away. Choice is yours. अपने परिवार को बेस्ट जिंदगी देने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। यस फ्रेंड्स, आपके लाइफ पार्टनर को भी ना आपसे बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस होंगी, और अगर आप उनकी वांट्स को सेटिस्फाई नहीं करोगे ना तो परिवार के लोग ही आपको ताना मार मार के मार देंगे, और कहीं भी आपको भी रियलाइज होगा काश मैंने थोड़ा और मेहनत किया होता। तो ये सब चीज़ें आपको न देखनी पड़े, तो इसके लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है। दोस्त, दवाई बहुत कड़वी है लेकिन असरदार है। मीठी चीज़ें अक्सर जहर का काम करती है। यस, बगैर रोए प्यास नहीं कटता जनाब, ये तो ज़िंदगी है, ऐसे कैसे कट जाएगी, सोचना ज़रूर। माना कि पढ़ना आसान नहीं है, कई मुश्किलें आती हैं, तो ये समझो कि पढ़ाई एक पहाड़ की तरह है, बस आपको इस पहाड़ पे चढ़ना है। जैसे ही आप पहाड़ की चोटी पे पहुंच जाओगे, पहाड़ के दूसरे साइड सारी खुशियां आपका इंतजार कर रही है। बगैर पैसे के तो मंदिर भी नहीं चलता दोस्त। लॉकडाउन में देखा रहेगा आपने, हर जगह पैसे की मोह माया है। इस पैसे की मोह महा मोह माया से मंदिर भी कहाँ बच पाया है। जितना फेमस मंदिर हो उतना ज़्यादा चढ़ावा आया है। चढ़ावा कुछ समय के लिए क्या बंद हो गया। मंदिरों की न्यूज़ आपने देखी रहेगी, नहीं देखी तो गूगल पे सर्च कर लो। मंदिरों को तो चलो दान आ रहा है, तो क्या आपका जीवन भी लंगर और दान पे चलने वाला है क्या? बिल्कुल भी नहीं। आपको अपनी वांट्स को सेटिस्फाई करनी है, उसको पैसा कमाना बहुत ज़रूरी है, और पैसा कमाने के लिए Study आपके लिए एक हथियार है। अपने आप को कैपेबल बनाइए, अपना करियर बनाइए, अपने बारे में सोचिए। तो उसके लिए क्या करना है, बोलना आसान है, करना उतना ही मुश्किल है। मैं 200 टक्का आपकी बात से एग्री करता हूं। इसके लिए कुछ बातों को अभी आपने ध्यान से सुनना है, 5-7 मिनट निकाल के। How to motivate yourself for studies. अपने आप को स्टडीज के लिए आप कैसे मोटिवेट करोगे? सबसे पहला पॉइंट है, अपने गोल्स को सेट कीजिए, डेली के टारगेट सेट कीजिए कि आज मुझे ये काम करना है। करना है मतलब करना, गोल्स का मतलब ये है कि आपके इरादे पक्के होने चाहिए। जब तक टारगेट अचीव नहीं होता आपने बेड पे नहीं जाना, सोना नहीं है।
यस, कुछ लोग सोने में गुजार देते हैं और कुछ लोग सोना कमाने में गुजार देते हैं। Choice is yours. वही 24 घंटे में कुछ लोग बहुत सारा पैसा बना लेते हैं और कुछ दो वक्त की रोटी का भी इंतज़ाम नहीं कर पाते। तो फ्रेंड्स, आपने, आपको मौका मिल रहा है तो आपकी किस्मत आपको मौका देगी, बस आपकी मेहनत उसको चौंका देगी। तो आपने मेहनत करनी है। पेरेंट्स तो आपको बहुत कुछ दे रहे हैं ना, उनके पास नहीं भी है तो भी यहाँ वहाँ से दे रहे हैं, तो क्या आपका फ़र्ज़ नहीं बनता कि आप गोल सेट करके लाइफ में आगे बढ़ें, अपने पैरों पे खड़े रहें? इतना ही नहीं, कई बार गोल टारगेट डिफ़िकल्ट होता है, डिफ़िकल्ट कोर्सेस आपने किया तो उसका मैंने एक अलग से भी वीडियो बनाया हुआ है कि कोई भी डिफ़िकल्ट एग्जाम को पास करने के लिए क्या-क्या करना चाहिए, हो सके तो उसको देख लीजिएगा, कंपल्शन नहीं है। Choice is yours. तो मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे बता देता हूँ, उसमें से try and try till you succeed, जो कि हमारा पॉइंट नंबर 2 है। यस, अगर आपने डिफिकल्ट कोर्स भी लिया है, फॉर एग्जांपल आपने सीए का कोर्स लिया, पहले अटेम्प्ट में फेल हो गए, 99% घबरा जाते हैं, उनको लगता है ये हमारे बस की बात नहीं है। भाई, मुश्किलों से घबराना आसान होता है, अगर आप ऐसे ही घबरा जाओगे ना तो फिर आप ज़िंदगी में कहीं पर भी टिक नहीं पाओगे। तो try and try till you succeed. Everything is easy when you are crazy about it, nothing is easy when you are lazy about it. इस बात का ध्यान रखिएगा। वही हमारा पॉइंट नंबर 3 है, अवॉइड लेजीनेस, सुस्ती छोड़ो। कल से पढ़ूंगा कैंसिल करो, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब। यस, अभी से पढ़ूंगा। फ्रेंड्स, पढ़ाई करने का कोई सही समय नहीं होता, जब जागो तब सवेरा। पढ़ना है मतलब पढ़ना है, कल पे क्यों टालने का भाई, फालतू के काम कल पे टालो ना। आज पढ़ लेता हूँ, गेम कल खेलूंगा, आज पढ़ लेता हूँ, वेब सीरीज कल देखूंगा, परसों देखूंगा, क्या जल्दी है। Choice is yours. Beware of small mistakes because a small hole will sink a great ship. Best example Titanic. कभी न डूबने वाला शिप पहले ही ट्रिप में डूब जाता है छोटी सी गलती की वजह से। तो आप इन गलतियों को रिपीट ना करें। सुस्ती की वजह से इंटेलिजेंट लोग भी कई बार अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाते। तो फ्रेंड्स, आप मेरा वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, कोई भी एग्जाम कोर्स हम कैसे पास करें, आपको बेनिफिट मिलेगा। Choice is yours. मैंने कहा ना, या तो भाग लो या फिर भाग लो। Next point is study maximum. तुम तुम्हारा बेस्ट देने की कोशिश करो। सर मैं कितने घंटे पढ़ूं? भाई तुम्हारी मर्जी है, 2 घंटे पढ़ो, 4 घंटे पढ़ो, 6 घंटे पढ़ो, 24 घंटे तुम्हारे।
और पढ़ोगे तो खुद के लिए पढ़ोगे ना, मेरे लिए या माँ बाप के लिए थोड़ी पढ़ने वाले हो, बेनिफिट आपको मिलने वाला। तो तुम तुम्हारा कितना बेस्ट दे सकते हो, तुम कितने आवर्स कैसे पढ़ते हो, एक एक घंटा करके पढ़ते हो, दो दो घंटा करके पढ़ते हो, चॉइस इज योर्स। सुबह पढ़ो, दिन में पढ़ो, रात में पढ़ो, आधी रात में पढ़ो, बैठ के पढ़ो, उठ के पढ़ो, चलते चलते पढ़ो, चॉइस इज योर्स। कहाँ पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, यू डिसाइड, लेकिन पढ़ना है, अपना बेस्ट देने की कोशिश कीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है पॉइंट नंबर फाइव, आपके सामने दो रास्ते होते हैं, या तो अपने पैशन को, जुनून को फॉलो कीजिए, जुनून, पैशन, क्यूरियोसिटी नहीं है तो उसको क्रिएट कीजिए। यस, कि मेरे को लाइफ में ये चीज़ चाहिए तो उसके लिए ना मुझे ये करना पड़ेगा। और दूसरी चीज़ होती है डिस्ट्रक्शन। इंसान के सामने दो रास्ते होते हैं, एक पैशन कि मेरे को पढ़ाई को जुनून बनाना है, अकॉर्डिंगली तैयारी करना है, अपना करियर सेट करना है। दूसरा होता है डिस्ट्रक्शन, जिसमें 99% लोग पहले से लगे हैं, वेब सीरीज देख रहे हैं, एक सीज़न खत्म होता है तो दूसरा, तीसरा, चौथा, बिग बॉस के सीज़न देख रहे हैं। भाई क्या मिलता है तुमको उससे? अच्छा कुछ मिलता है अवार्ड अवार्ड तुम्हें तो अच्छी बात है। चॉइसेस योर्स, आप जिंदगी का कीमती समय बर्बाद कर रहे हो। तो डिस्ट्रक्शन किस बहुत सारी चीज़ें आपके सामने, ये जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आपके हाथ में ना, इसमें डिस्ट्रक्शन के पचास कारण, सोशल नेटवर्किंग साइट्स है, गेम्स है, पता नहीं क्या क्या है। उसके ऊपर अगर आप किसी अफेयर में पड़े हो तो भाई तुम ये वीडियो से अभी निकल लो, क्योंकि जिसके साथ अफेयर चल रहा है ना वो भी तुम्हारे साथ ज़्यादा दिन नहीं टिकने वाला है। बगैर पैसे के कोई नहीं टिकता बॉस, जमाना बहुत क्या बोलते हैं अपग्रेड हो चुका है। बुरा तो नहीं बोल सकते, वो हर इंसान अपनी जगह पे सही हो सकता ना भाई। बगैर पैसे के जीवन जीना बहुत मुश्किल है, और दो चार हज़ार में तो ज़िंदगी इंसान के अकेले नहीं कटती, फैमिली कैसे चलाओगे? Think and act. और आज की तारीख में बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है ना चाहते हुए भी। इतना ही नहीं फ्रेंड्स, हमें जो अच्छा लगता है हमें वो नहीं करना है, वो तो हम हमेशा करते हैं। हमें टाइम पास करना, फालतू की बातें करना, सोशल नेटवर्किंग साइट्स, रात रात भर फालतू की पिक्चरें देख के जागना, जो अच्छा लगता है वो नहीं करना है, जो अच्छा नहीं लगता है जैसे पढ़ाई करना, वही तो करना है, तभी हमें सक्सेस मिलेगा। थोड़ा सोचिएगा अपने बारे में। वीडियो देख के आप सोच सकते हो, कोई इशू नहीं है, लेकिन आपको अपने बारे में सोचना है। जवानी का सही इस्तेमाल करें फ्रेंड्स। ये जो आपका एज है ना जवानी का, 99% चीज़ें और सक्सेस इस एज में अचीव की जा सकती है। अगर आप अपनी एज का सही इस्तेमाल करें, थोड़ा अपने और अपने फ्यूचर के बारे में सोचें कि मेरे को मेरी लाइफ का क्या करना है, अपने फ्यूचर करियर को पहले बनाएं, बाकी सारी चीज़ें अपने आप होती रहेंगी। Choice is yours.
लास्ट पॉइंट पे आते हैं, आज के काम का रिजल्ट आपको लाइफ टाइम मिलता रहेगा। यानी आज जो आप मेहनत करोगे ना, लाइफ टाइम उसके आप फल खाते रहोगे। कर्म करो तो फल मिलता है, आज नहीं तो कल मिलता है। जितना गहरा अधिक हो कुआं उतना मीठा जल मिलता है। तो इंसान ने कर्म करते रहना है, मेहनत करते रहनी है, कोशिश करते रहनी है, फल की इच्छा मत रखो। फल का क्या है, वो तो मार्केट में भी मिलता है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। शेयर ज़रूर कीजिएगा, कम से कम दस लोगों के साथ, यही मेरी फीस है, तभी आपको बेनिफिट होगा, बाकी आपकी मर्जी।